नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग IMPORTANT GK QUESTIONS देख रहे थे RCFL examination के लिए। तो इसके पहले हमने ऑलरेडी दो सेट कंप्लीट आपका करा दिया है क्वेश्चन सीरीज़ का, तो आप लोग देख लेना जिन लोगों ने उसको नहीं देखा होगा। तो हमने इसका अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक आपको मिल जाएगा। और देखिए, आपको अगर पीडीएफ अगर आपको चाहिए, जो लेक्चर्स हम यहाँ पे अभी आप कवर कर रहे हैं, जो क्वेश्चन सीरीज आपका चल रहा है यहाँ पे, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम जो चैनल है उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको जो है पीडीएफ मिल जाएंगे आपको डेली, जो भी हम आपको यहाँ पे पढ़ाएंगे, जो क्वेश्चन सीरीज आपका चल रहा है यहाँ पे। तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को आप लोग सर्च करना, टेलीग्राम ऐप में जाने के बाद आपको SIRJEE CLASSES के नाम से सेम जो लोगो है इसी लोगो से आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पे आपको जो है पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, जो भी क्वेश्चन सीरीज आपका ये चल रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो यहाँ पे देखिए सेट थ्री का आपका पहला क्वेश्चन है कि which among the following state become the first one to launch an innovative scheme that is FIR आपके द्वार योजना। तो देखिए जो एफआईआर आपके द्वार योजना जो है, तो ये कौन सा स्टेट गवर्नमेंट ने स्टार्ट लॉन्च किया हुआ है। तो इसका देखिए राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, that is Madhya Pradesh. तो मध्य प्रदेश की जो सरकार है, तो यहाँ जो इन्होंने एक पायलट प्रोजेक्ट पे बेसिस पे इन्होंने एक लॉन्च किया हुआ था, जिसमें कि स्टार्टिंग में इन्होंने तेईस पुलिस स्टेशन में ये जो है इन्होंने ये स्कीम लॉन्च की हुई थी। तो इसमें देखिए जो भी रूरल और जो अर्बन एरिया के जो पुलिस स्टेशन जो होंगे, तो वहाँ पे जैसे जो पुलिस स्टेशन होंगे तो वो घर जाके एफआईआर दर्ज करेंगे लोगों का। तो ये एक पायलट प्रोजेक्ट है, तो ये आप लोग याद रखना है, मध्य प्रदेश सरकार ने लॉन्च की थी। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है कि extensions of the international boundaries of India along with the neighbouring countries in ascending order are. तो आपको यहाँ पे जो पड़ोसी देश है इंडिया के, जो कि उनका बॉर्डर शेयर करता है, तो आपको इसमें अरेंजिंग, अरेंज करना है आपको असेंडिंग ऑर्डर में, यानी कि बढ़ते हुए क्रम में आपको लगाना है। तो इसमें देखिए जो ऑप्शन दिया हुआ आपके चाइना, बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल, तो ये तीनों चारों में आपको यही सेम मिलेगा। तो आपको इसमें बताना है कि जो बाउंड्री है इन सारे नेबरिंग कंट्री का, तो उसका जो है छोटा से बड़ा होते हुए, यानी कि जो उनकी बाउंड्री है कितनी सीमा रेखा है, तो ये चीज़ आपसे इसमें पूछा गया हुआ है। तो देखिए अगर आप लोग इसको अच्छे से आपने देखा होगा ज्योग्राफी का लेक्चर जो हमने उसमें कवर कराया था, तो मैंने आपको बताया था कि इंडिया का जो सबसे ज़्यादा जो बाउंड्री लेंथ है तो वो शेयर करता है बांग्लादेश के साथ में। तो आप लोग देखिए यहाँ से आप लोग एग्जैक्टली आप लोग यहाँ पे दो ऑप्शन तो ऐसे एलिमिनेट कर सकते हैं। तो पहला आपका जैसे ऑप्शन ए और ऑप्शन सी आपका है यहाँ पे, ये दोनों तो ऐसे एलिमिनेट आपका हो गया, क्योंकि बांग्लादेश देखिए लास्ट में केवल दो ही में दिया हुआ है और बांग्लादेश जो है इसके सबसे ज़्यादा जो बाउंड्री शेयर करती है। फिर उसके बाद आता है नंबर आता है आपका बांग्लादेश के बाद आता है चाइना के साथ में, फिर उसके बाद आता है पाकिस्तान के, पाकिस्तान के साथ, उसके बाद फिर नेपाल का नंबर आता है। तो इसमें देखिए सबसे जो ऑप्शन अब दिया आपका यहाँ पे ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि देखिए नेपाल आपका दिया हुआ है, पाकिस्तान के बाद दिया हुआ है। तो इस तरीके से जो है आपका ऑप्शन बी इसमें करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जितने भी नेबरिंग कंट्री है इंडिया के और साथ में उनका बाउंड्री लेंथ कितनी है, वो कौन-कौन से कंट्री है शेयर करते हैं, तो ये चीज़ आप लोग याद रखना। तो सबसे पहले क्वेश्चन तो आपसे ये पूछा जाता है कि इंडिया के साथ नेबरिंग कंट्री और कौन-कौन जो है शेयर करते हैं बॉर्डर इसके साथ में।
तो पहला आपका हो गया भूटान हो गया, तो इसकी देखिए जो लेंथ है टोटल तो वह है सिक्स नाइन्टी नाइन किलोमीटर है। और उसके बाद यहाँ नेक्स्ट देखिए म्यांमार है, तो इसका देखिए जो बाउंड्री लेंथ है तो वह है लगभग सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर है। तो आप मैप में भी देखना कि कौन सा कंट्री किधर है और बॉर्डर उसके कौन कौन शेयर करते हैं। फिर उसके बाद देखिए नेपाल आपका है तो इसका है सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर लेंथ है इसकी। फिर पाकिस्तान है तो इसका देखिए तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर की लेंथ है बाउंड्री लेंथ। फिर उसके बाद जो चाइना है तो चाइना के साथ जो बाउंड्री शेयर करता है तो वह है चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर है। फिर उसके बाद देखिए बांग्लादेश है जो कि सबसे ज़्यादा लेंथ है इसकी बाउंड्री की, अगर किलोमीटर एरिया के स्क्वायर की हम बात करते हैं तो ये आपका है that is चार हज़ार छियानवे किलोमीटर है। तो सबसे ज़्यादा ज़्यादा लेंथ है जो बाउंड्री की यदि हम बात करते हैं तो वह है बांग्लादेश का। उसके बाद फिर चाइना, फिर पाकिस्तान, नेपाल, उसके बाद फिर म्यांमार और भूटान भी है इसके साथ में। अब देखिए यहाँ पे एक और चीज़ आपसे पूछा जाता है यहाँ पे, जैसे इंडिया इंडिया ये सर नेबरिंग कंट्री तो है, लेकिन इसके अलावे अफगानिस्तान भी पीओके का जैसे इंडिया का ही पार्ट है तो अफगानिस्तान भी इसके साथ बाउंड्री शेयर करता है। तो इस तरीके से अफगानिस्तान का भी बॉर्डर लगती है, लेकिन वो पीओके वाला एरिया जो कि ये पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर रीजन में आता है आपका। तो क्वेश्चन आप लोग देखना वहाँ पे कि ऑप्शन में आपका क्या क्या दिया हुआ है, इस बेसिस पे आप लोग उसको टिक कर सकते हैं। और साथ में वाटर बाउंड्री की हम बात करते हैं तो नीचे देखिए श्रीलंका है यहाँ पे, तो इंडिया के साथ श्रीलंका जो है यहाँ पे वाटर बाउंड्री है जो कि पाल्क स्टेट सेपरेट करती है इन दोनों कंट्री को। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि who was the father of Indian space programme. तो इंडियन स्पेस प्रोग्राम के फादर किसे बोला जाता है? तो इसका देखिए राइट आंसर आपका हो जाएगा option A that is Vikram Ambala Sarabhai. तो ऑप्शन ए आपका जो है करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए जो विक्रम अम्बाला साराभाई जो थे ये इंडियन फिजिस्ट और साथ साथ में ये एस्ट्रोनॉमर भी थे। तो इन्होंने ही जो है स्पेस रिसर्च इनिशिएट किया था इंडिया में, और साथ साथ में इन्होंने ही इंडिया के लिए जो है न्यूक्लियर पावर डेवलप इन्होंने किया था, यानी कि इसमें हेल्प किया होता है न्यूक्लियर पावर को डेवलप करने के लिए। और साथ साथ में देखिए इनको और भी बहुत सारे अवार्ड दिए जा चुके हैं, जैसे कि पद्म भूषण अवार्ड से इनको नवाजा जा चुका है 1996 में, और पद्म विभूषण अवार्ड भी इनको दिया गया हुआ है 1972 में। और ये इंटरनेशनली इनको जो है जाना जाता है कि father of Indian space programme के नाम से। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है फ्रिक्वेंटली, तो आप लोग इसको याद रखना। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि dash is a way to quickly access a favourite website by saving it in your browser. तो कौन सा एक तरीका है कि जिसमें कि आप क्विकली सेव कर लेते हैं, कोई भी फेवरेट वेबसाइट रहता है तो आप उसको डायरेक्टली सेव करते हैं अपने ब्राउजर में। आप अगर मान लीजिए कि फिर से अगर आप जाते हैं मतलब जो आप खोलते हैं उसे ओपन करिएगा, तो वहाँ से आप क्विकली कोई भी वेबसाइट पे आप जा सकते हैं बिना उसका एड्रेस को टाइप किए हुए ही। तो ये सारा चीज़ हम लोग बुक मार्क्स में सेव करते हैं हम लोग। तो ऑप्शन बी जो आपका होगा तो इसका आपका करेक्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ आपने नोटिस भी किया होगा, कोई भी फेवरेट वेबसाइट है तो आप उसे अगर बुक मार्क करके रख लेते हैं तो वो आपका सेव हो जाता है। और अगर आप दोबारा फिर से उसी में आप जाते हैं बिना टाइप करते हुए आप डायरेक्टली वहाँ पर आप लॉगिन हो जाते हैं। तो ये चीज़ आपने प्रैक्टिकली किया भी होगा।
फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि doctor Ambedkar was the chairman of which committee constituted to form the Indian constitution. तो देखिए जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो फॉर्मेशन की जा रही थी तो उसमें जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी तो उसमें बहुत सारे चीज़ों के लिए जो चेयरमैन जैसे थे अलग अलग कमेटी के अलग अलग चेयरमैन थे उसके। तो ड्राफ्टिंग कमेटी का जो चेयरमैन थे तो वो doctor B R Ambedkar ji को बनाया गया था। तो इस तरीके से डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो थे तो ये ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे। तो ऑप्शन बी जो है आपका ये करेक्ट हो जाएगा, that is option B आपका हो जाएगा। तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन कैसा हमारा होगा, उसकी ढांचा कैसी होगी, तो उसका जो है निर्माण किया था doctor B R Ambedkar ji ने। तो सबसे जो मोस्ट जो इंपॉर्टेंट रोल जो प्ले किया हुआ था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को फॉर्मेशन करने के लिए, तो वो बी आर अंबेडकर का ही योगदान है इनका। तो इस तरीके से देखिए बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम से रिलेटेड कि जो मेजर कमेटी थे या कॉन्स्टिट्यूशन से और उसके चेयरमैन कौन-कौन से थे, तो ये चीज़ आप लोग यहाँ पे याद करना। यहाँ पे हमने आपको पूरा लिस्ट दे दिया है, जैसे कि ड्राफ्टिंग चेयरमैन, तो ड्राफ्टिंग चेयरमैन यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा है तो उसकी जो ड्राफ्टिंग मतलब कैसा ढांचा कैसा होना चाहिए, तो इसके चेयरमैन थे बी आर अंबेडकर। फिर उसके बाद देखिए जो यूनियन पावर कमेटी के जो चेयरमैन थे तो वो थे जवाहरलाल नेहरू। इसके बाद देखिए जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी था तो इसके भी चेयरमैन थे जवाहरलाल नेहरू। फिर अगला देखिए जो प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी था तो उसके चेयरमैन थे वल्लभ भाई पटेल जी थे। फिर नेक्स्ट देखिए कि एडवाइजरी कमेटी जो फंडामेंटल राइट्स जो माइनॉरिटीज़ के लिए है तो इनके लिए जो बनाया गया था चेयरमैन तो वो थे इसके सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। फिर अगला देखिए रूल्स ऑफ प्रोसीजर कमेटी के जो चेयरमैन थे तो वो राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया था। इसके अलावा जो स्टेट कमेटी थी यानी कि जो कमेटी था कि स्टेट के साथ किस तरीके से निगोशिएट करना है तो इसके चेयरमैन थे जवाहरलाल नेहरू जी। फिर स्टीयरिंग जो कमेटी था तो इसके चेयरमैन थे राजेंद्र प्रसाद। इसके साथ साथ में देखिए जो अगला कमेटी आपका है committee for the function of the constituent assembly के लिए, तो इसके लिए थे जी बी मावलंकर। तो यही देखिए फिर जाके स्पीकर बनते हैं इंडिया के, तो जी बी मावलंकर इंडिया के पहले स्पीकर भी थे, तो ये भी आप लोग याद रखना जो लोकसभा के हैं। फिर अगला देखिए जो हाउस कमेटी के जो चेयरमैन थे तो वो पी पट्टाभी सीतारमैया थे। फिर अगला देखिए जो ऑर्डर ऑफ बिजनेस कमेटी था तो उसके थे चेयरमैन के एम मुंशी थे इसके। तो ये सारे इंपॉर्टेंट कमेटी है जो आपको याद रखना, ये कोई ना कोई एग्जाम में आपसे पूछते ही जाते हैं। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि which of the following Indian participated in all the three round table conference. तो देखिए जो टेबल राउंड कॉन्फ्रेंस जो होती थी ये लंदन में ऑर्गेनाइज किया जाता था ब्रिटिश शासनकाल में, तो उस समय जो ये जो, जो थ्री राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुए थे तो तीनों में कौन से इंडियन थे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया हुआ था, तो तीन टोटल सम्मेलन हुए थे। तो इसमें जो है देखिए doctor B R Ambedkar ji थे और साथ में तेज बहादुर सप्रू थे। तो इन ती-, इन दोनों ने जो है तीनों जो सम-, तीनों जो इसके राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुए थे तो तीनों में इन्होंने जो पार्टिसिपेट किया हुआ था। तो इस तरीके से ऑप्शन में देखिए आपका इसमें बी आर अंबेडकर ही आपका दिया हुआ है, तो ऑप्शन ए जो है आपका ये आपका करेक्ट हो जाएगा इसमें। इसमें अगर मान लीजिए तेज बहादुर सप्रू का भी नाम दिया रहता तो आप लोग तब बोथ या फिर जो भी ऑप्शन में दिया रहता उसको आप मार्क कर सकते थे।
और देखिए फिर महात्मा गांधी से भी आपका पूछा जाता है कि महात्मा गांधी जी ने ये कौन से राउंड टेबल में पार्टिसिपेट किया था, तो इन्होंने जो है सेकेंड राउंड टेबल में इन्होंने कॉन्फ्रेंस में इन्होंने पार्टिसिपेट किया हुआ था। तो फर्स्ट में इन्होंने जो है पार्टिसिपेट नहीं किया हुआ था, क्योंकि देखिए जब फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जब चल रही थी तो इस समय महात्मा गांधी ने सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट को इनिशिएट इन्होंने किया हुआ था उस समय। तो ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के बिहाफ पे इन्होंने इनिशिएट किया हुआ था, तो इस कारण से जो है ये उसमें नहीं पार्टिसिपेट कर पाए थे फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में। तो जो लोग ने दोनों मतलब कि जो तीनों जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुए थे पार्टिसिपेट किए थे, तो उसमें आपका अंबेडकर जी का और दोनों तेज बहादुर सप्रू जी का नाम ये आता है, तो ये आप लोग दोनों को याद रखना। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि when Pakistan invaded the Pakistan occupied Kashmir that is POK, तो पाकिस्तान ने कब जो है सबसे पहली बार इन्होंने आक्रमण किया था पीओके वाले जो हिस्सा है इंडिया का। तो ये देखिए सबसे पहले देखिए जो वॉर जो फॉट हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तो वो 1947 में ये हो चुकी थी। 1947 से लेकर 1948 के बीच में हुआ था ये। तो इसको जो है फर्स्ट कश्मीर वार भी बोला जाता है, जो कि इंडिया पाकिस्तान के बीच में ये वो युद्ध हुई था ये, जो कि प्रिंसली स्टेट पर जम्मू एंड कश्मीर थी। तो ये देखिए इतिहास का इन दोनों देशों के बीच में, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो है ये पहली ऐसी लड़ाई थी कि जो बहुत ही लंबे समय के लिए चली थी। आप लोग याद रखे होंगे कि जैसे जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में अभी तक कुल मात्र ऐसे तीन ही जंग हुए हैं जिसमें कि मेजरली वॉर फॉट किए गए हुए थे। तो आप लोग याद रखे होंगे कि 1965 में पहला, उसके बाद फिर 71 में, फिर 99 में करगिल का युद्ध हुआ था। तो ये फैक्ट है, लेकिन इसके पहले भी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो है युद्ध हो चुकी है। तो ये हुआ था 1947 में ही हो चुकी थी, जो कि कश्मीर से लेके जो प्रिंसली स्टेट उस समय थी। तो उसके बाद फिर जो, जो हरि सिंह थे, जो कश्मीर के किंग थे, तो उन्होंने जो एकॉर्ड साइन किया हुआ था इंडियन गवर्नमेंट के साथ में, तो वो फिर इंडिया का पार्टी बन चुका था। तो ये देखिए जैसे इतिहास में सबसे लंबी लड़ाई ये लड़ी गई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जो कि अभी तक जितने भी वार फॉट किए गए हुए हैं। लेकिन ये चीज़ आप लोग डिटेल में इसके बारे में पढ़े नहीं होंगे, लेकिन ये पहले ही वार फॉट हो चुकी थी। तो ये आपका हो जाएगा that is 1947, option A आपका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आप मैप के थ्रू यहाँ पे आप अच्छे से इसको आप समझ सकते हैं। तो जैसे पाकिस्तान आप जो यहाँ पे आप देखते हैं अभी मैप के थ्रू आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पाकिस्तान ये जो रीजन है, और बाकी देखिए जो पीओके ये वाला पार्ट है इसका, और साथ में इधर पे जो कश्मीर का जो पार्ट है इसका, तो ये जो पोर्शन आपका है तो ये आज़ाद कश्मीर है, तो ये पूरा इंडिया के कंट्रोल में ये पूरा हुआ, हुआ पूरा हुआ करता था ये। लेकिन जब पाकिस्तान ने आक्रमण किया था उस समय, तो ये पूरा जो पार्ट है इसका कश्मीर से जो सटा हुआ जो रीजन है इधर का, तो ये उसके हिस्से में ये चला गया था। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि the process of transfer of hereditary character from one generation to another is known as. तो इस टर्म को हम लोग क्या बोलते हैं कि जिसमें जो हेरिडिटरी कैरेक्टर जो होती है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, यानी कि जो चाइल्ड से ऑफ स्प्रिंग से जो, यानी कि पेरेंट से जो ऑफ स्प्रिंग में जाती है, यानी कि एक फादर से कोई चाइल्ड में उसका जो भी कैरेक्टर रहता है, तो वो जैसे हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन ट्रांसफर होते हैं, तो इसको बोलते हैं हम लोग जेनेटिक्स बोलते हैं हम लोग। तो राइट आंसर ऑप्शन डी आपका हो जाएगा। ये चीज़ हमने बायोलॉजी वाले क्लास में बहुत ही अच्छे से इसको डिस्कस किया हुआ है, तो वहाँ पे आप लोग इसको डिटेल में देख सकते हैं जाके।
फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि when did C V Raman receive the Nobel Prize. तो सी वी रमन ने नोबेल प्राइज कब इनको कौन से ईयर में दी गई थी? तो इसका देखिए राइट आंसर आपका हो जाएगा that is option C 1930 में। तो आपको मैंने नोबेल प्राइज विनर के लिस्ट आपको दिखाई थी इंडिया से कि कौन कौन सा है जिन्हों नोबेल प्राइज दिया जा चुका है इंडिया से। तो आप लोग फिर से एक बार देख लीजिए यहाँ पे और कौन से ईयर में दिया गया था इनको। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सबसे पहले जो नोबेल प्राइज विनर थे इंडिया की तरफ से तो वो थे रविन्द्रनाथ टैगोर। तो ये लिटरेचर के फील्ड में इनको दिया गया था जो कि नाइनटीन थर्टीन में दिया गया था। फिर अगला सी वी रमन जो कि आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था, तो इनको जो है 1930 में दी गई थी फिजिक्स के फील्ड में। फिर अगला देखिए हरगोविंद खुराना को दिया गया था मेडिसिन के फील्ड में 1968 में। फिर उसके बाद मदर टेरेसा को दिया गया था पीस के लिए, तो ये 1979 में इनको दी गई थी। फिर अगला देखिए सुब्रमण्यम चंद्रशेखर जी को फिजिक्स के फील्ड में दिया गया था 1983 में। उसके बाद फिर अमर्त्य सेन को दिया गया था इकोनॉमिक साइंस के फील्ड में 1998 में इनको दिया गया था। फिर उसके बाद वेंकट रमन रामाकृष्णन है तो इनको केमिस्ट्री के फील्ड में दिया गया था 2009 में। फिर जो आपका कैलाश सत्यार्थी है तो इनको कॉम्बिनेशन में प्राइज मिला हुआ था पीस के लिए, तो ये मलाला यूसुफजई और साथ में इनको जो है दिए गई थी 2014 में। फिर जो लेटेस्ट की बात करें तो अभिजीत बनर्जी को दिया गया था इकोनॉमिक साइंस के फील्ड में, तो इनको जो है 2019 में दिया गया था अवार्ड। तो ये चीज़ जो है आप लोग याद रखना है, नोबेल प्राइज विनर्स आपके क्वेश्चन आते ही आते हैं, और खासकर जो इंडियंस ने जिन्होंने जीता हुआ है नोबेल प्राइज जिनको दी गई है और किस फील्ड में दिया गया है, कौन से फील्ड से रिलेटेड है और कौन से ईयर में इनको दिया गया था, तो ये भी आपसे क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। तो ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको अच्छे से जरूर याद करना। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपका है कि the mass density of kerosene is, तो मास डेंसिटी केरोसिन का ये क्या है? तो ऑप्शन में देखिए आपको ऑप्शन पढ़ने पे समझ में आएगा। ऑप्शन ए दिया हुआ है कि more than water, equal to water या लेस देन वाटर या नन ऑफ द अबव। तो देखिए जो केरोसिन की जो डेंसिटी होती है तो वाटर के कंपैरिजन में ये इसकी डेंसिटी लाइटर होती है, यानी कि केरोसिन को अगर आप पानी में डालिएगा तो वो जो है आपका ऊपर ही रहेगा, यानी कि वो डूबेगा नीचे नहीं जाएगा, ऊपर ही रहता है, उसका सतह पर ही रहती है, क्योंकि जो केरोसिन है तो वो वाटर का जो डेंसिटी है उससे ये हल्का होता है, यानी कि लाइटर होती है। तो इस तरीके से देखिए जो मास होगी यानी कि जो मास डेंसिटी होती है केरोसिन का तो वो लेस देन वाटर होती है, तो ऑप्शन सी आपका ये करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे कंपैरिजन आप कर सकते हैं, जैसे केरोसिन की जो डेंसिटी होती है तो इसकी होती है आपका दैट इज 820 किलोग्राम पर मीटर क्यूब के अंदर में। तो इसका मतलब है कि अगर आप 1000 लीटर ऑफ केरोसिन अगर आप लेते हैं तो वो आपका जैसे वेट आपका रहेगा केवल 120 केजी, यानी कि अगर आप एक लीटर ऑफ लेते हैं केरोसिन का यहाँ पे तो वो आपका पानी कंपेरिजन में अगर आप बात करते हैं तो ये केवल 120 केजी ही आपका ये रहेगा। तो इस तरीके से जो है आपका ये बाहर ऊपर मतलब जो सतह पे ये फ्लोट करता है। तो अब आपने क्वेश्चन भी ये पढ़ा होगा कि केरोसिन फ्लोट्स ऑन वाटर, तो इसके पीछे रीजन इसका यही है कि इसकी जो मास डेंसिटी जो होती है केरोसिन का तो वो वाटर के कंपेरिजन में लेस होती है, तो इस कारण जो है ये फ्लोट करती है।
तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसी तरीके से आपका आगे भी क्लास चलता रहेगा आपका, जब तक कि आपका एग्जाम ओवर नहीं हो जाता है, क्वेश्चन सीरीज आपका ये चलता रहेगा, जिससे कि आपको जो है क्वेश्चन प्रैक्टिस आपका हो जाए यहाँ पे, और साथ में आपका तैयारी भी कुछ हद तक आपका हो जाए जीके के क्षेत्र में। क्योंकि देखिए जीके जो है आपका एक बहुत ही वास्ट सेक्शन आपका होता है, तो इसमें आपको जो है लगभग सारे पोर्शन आपको कवर करने होते हैं। तो लास्ट मोमेंट में आपका जो है यही स्ट्रेटजी होना चाहिए कि आप लोग जो है इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स होते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं वो सारे कोई भी सब्जेक्ट आपको जनरल स्टडी के, तो आप लोग उनको ज़रूर कवर करके जाना। तो इसमें हम आपको यहाँ पे हेल्प कर रहे हैं, तो आप लोग ज़रूर इसको शेयर करना अपने फ्रेंड्स के अमंग। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।